हाय गाइस, वापस आ गए एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं Installation टेम्पर्ड ग्लास का iPhone 14 pro max पे। तो इस पे हम इंस्टॉल करने वाले हैं spigen का GlastR EZ Fit. सो ये दो का पैक है, इसके अंदर दो टेम्पर्ड ग्लास आते हैं, ये हज़ार रुपए के अंदर है। तो देखते हैं कि इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद इसका रिव्यू करते हैं। चलिए पहले Instalation चालू करते हैं।
EZ Fit two pack.
Okay, तो आप लोगों ने वीडियो देख लिया। अब बात करते हैं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा था। सो टेम्पर्ड ग्लास तो बहुत ही अच्छा है। अ, अब ये अच्छे से पूरे कॉर्नर्स को कवर कर लेता है और अ, इस ट्रे के वजह से आप इसको अच्छे से अलाइन कर पाते हैं और सीधा टेम्पर्ड ग्लास डाल देते हैं। तो ये कोई भी अब टेम्पर्ड ग्लास डाल सकता है। पहले टेम्पर्ड ग्लास डालना अ, थोड़ा मुश्किल होता था, आपको दुकान में जाना पड़ता था क्योंकि हमसे हमेशा बबल आ जाते थे। अब वो वाला डर नहीं है, आप आराम से इसको बस वो पील कीजिए, उस पर लगाइए और दबाइए और हो गया। तो तीन स्टेप में ये टेम्पर्ड ग्लास डल जाता है, आपको कोई प्रोफेशनल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें दो आते हैं, तो आप एक लगा सकते हैं और एक को आप हैंडी रख सकते हैं। जब भी आपको दोबारा अगर आपका टेम्पर्ड ग्लास टूट जाए तो आप दूसरा वाला लेके उस पर लगा दें। मैंने अपने 13 pro max पे भी इसको लगाया, दोनों का साइज सेम है। तो अगर आपके पास 13 pro max हो या 14 pro max हो, ये टेम्पर्ड ग्लास दोनों ही फ़ोन्स को फिट होता है। तो अब मेरे को तो ये बहुत अच्छा लगा, मैं इसको काफ़ी रफ यूज़ करता हूँ अपने फ़ोन को, उसमें स्क्रैचेस वगैरह कुछ आए नहीं, एंड क्वालिटी बहुत अच्छा है और ये ज़्यादा मोटा नहीं है, ये पतला है। अब एक और चीज़ जो मुझे अच्छा लगा, मेरे बाकी टेम्पर ग्लास में आ, कई कवर्स के अंदर वो टेम्पर ग्लास को धक्का मारता था, थो, थोड़ा सा कोने से धक्का मारता था। यहाँ आ, इसका साइज ज़्यादा बड़ा नहीं है, थोड़ा सा जगह देता है ये कोने में, ताकि अगर आप कोई केस डालें तो केस जहाँ पकड़ता है वहाँ पे टेम्पर ग्लास धक्का ना मारे। और इस ट्रे के वजह से ये चारों तरफ से इवनली सेट है, तो कोई भी थोड़ा सा भी 19-20 का डिफरेंस नहीं है। तो उस वजह से मुझे इसका फिटिंग बहुत ही अच्छा लगा। कोई भी इसको यूज कर सकता है, कोई भी लगा सकता है। और spigen का है तो आपको ग्लास का तो क्वालिटी पता ही है, तो क्वालिटी अच्छा है। सो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको कोई और डाउट हो, कुछ और सवाल हो, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा इन्फॉर्मेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन और वीडियो के एंड में मिलेगा। और अगर आप सेम वीडियो इंग्लिश और मलयालम में देखना चाहते हैं, मेरे दो और चैनल हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Bye bye.